हेलो स्टूडेंट्स, मैं dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी। स्टूडेंट, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो IT बार है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूँ linear programming problem में एक टॉपिक बाकी रह गया था, that is duality. Student, duality बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर बेस्ड काफी सारे क्वेश्चंस operation research में पूछे जाते हैं। प्लस अगर आप गेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या CSIR net exam की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पे भी इस पे एक बेस्ट क्वेश्चन आ जाता है। तो duality का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि कोई भी अगर प्रीमियल प्रॉब्लम है उसमें अगर हमें सॉल्व करने में दिक्कत आ रही है तो हम उसको ड्यूल में कन्वर्ट करते हैं, then उसको सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है। अब आप बोलोगे सर आंसर आएगा तो फिर कैसे पता पड़ेगा कि ये आंसर है? तो इसका कंसेप्ट ये होता है कि कोई भी linear programming problem है उसका जो ऑप्टिमल सॉल्यूशन होता है वही ड्यूल के ऑप्टिमल सॉल्यूशन के बराबर होता है। इसलिए अगर हमें ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालना है और linear programming problem में हमें सॉल्व करने में दिक्कत आ रही है तो हम उसको ड्यूल में कन्वर्ट करके उसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन ईजिली निकाल सकते हैं। तो सुन, यहाँ पे जो मेथड्स हैं वो ये है कि आपको सबसे पहले तो पूछा जाता है एग्जाम में कि ड्यूल में कन्वर्ट करके आपको लिखना होता है कि convert this problem in the dual, तो आप ड्यूल में कन्वर्ट करना पूछा जाता है। दूसरा आपसे पूछा जाता है ग्राफिकल, तीसरा आपसे पूछा जाता है ड्यूल सिम्प्लेक्स मेथड, राइट। तो ये दो तीन चीजें जो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि ड्यूल में कन्वर्ट कैसे करते हैं, प्लस ग्राफिकल से हम कैसे सॉल्व करते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक है that is simplex method को ड्यूल से कैसे सॉल्व करते हैं वो आपको नेक्स्ट क्लास में मैं कराने वाला हूं। पर स्टूडेंट, इससे पहले मेरे जो यूट्यूब वीडियोस हैं operation research, जहां पर मैंने LPP पढ़ाया है, प्लस duality पढ़ाया है, ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम पढ़ाया है, तो वो सब आप एक बार IT पे जाके देख लीजिए तो आपको ये टॉपिक बहुत अच्छा समझ में आएगा। स्टूडेंट, मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि मेरा जो जनरल एप्टीट्यूड का जो यूट्यूब चैनल है जो मैंने अभी नया स्टार्ट किया, जहां पर मैं CSIR net के एप्टीट्यूड के वीडियोस अपलोड कर रहा हूं, प्लस अगर कोई भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी वो वीडियोस बहुत ही हेल्पफुल है। तो अगर आप CSIR NET, life science, physics, chemistry, mathematics के साथ तैयारी करें तो मेरा जो चैनल है वो आप यहाँ पे IT पे जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। सो स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं duality, राइट। तो duality होता क्या है, है ना, पहले हम ये डिस्कस करेंगे। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे कन्वर्ट करते हैं, राइट। तो कोई भी अगर हमारे पास प्रॉब्लम दे रखी है LPP में, राइट, ये हमारे पास कोई प्रॉब्लम दे रखी है, अगर इसको आपको ऑब्वियसली कोई भी LPP होती है उसके अंदर सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है, साथ में कंस्ट्रेंट होते हैं और कंस्ट्रेंट में ही हमारे पास सभी ग्रेटर देन जीरो होने चाहिए, राइट। अब आपको इसकी ड्यूल कन्वर्ट करनी है, तो ड्यूल कन्वर्ट करने में होता क्या है, कोई भी जो प्रॉब्लम दे रखी है वो मैक्सिमम, ये देखो मैक्सिमम की problem, this is primal, right. तो इसका जो ड्यूल होगा वो क्या होगा स्टूडेंट, मैक्सिमम की जगह मैक्सिमम है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मिनिमम हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा स्टूडेंट, मिनिमम हो जाएगा, राइट, है ना। मैं आपको बताऊंगा कैसे होगा और कैसे ये मतलब ट्रू भी है। तो मैक्सिमम है यहाँ पे तो मिनिमम हो जाएगा, उसको लिखेंगे ZD, right. और स्टूडेंट ये जो होता है ये इसका ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो जाता है, कौन सा, ये वाला है ना, ये जो कंस्टेंट होगी इसकी ऑब्जेक्टिव फंक्शन बन जाएगा, राइट। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा वो क्या होगा, B1, मैं इसको W1 नाम दूंगा, प्लस B2 W2 और कहां तक जाएगा स्टूडेंट ये WM तक जाएगा, राइट। अप टू कहां तक जाएगा ये BM WM, right. ये तो इसका क्या हो जाएगा स्टूडेंट, हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा। मतलब ऑब्जेक्टिव फंक्शन ये था, अब नया ऑब्जेक्टिव फंक्शन ये बन जाएगा, है ना, ये बन जाएगा, राइट। अब कंस्ट्रेंट की बात करता है, subject to constraint, right. Subject to constraint में क्या होता है स्टूडेंट, ये हमारे पास कंस्ट्रेंट बनेगा, देखो ये हमारे कंस्ट्रेंट बनेगा, राइट। तो फर्स्ट कंस्ट्रेंट क्या होगा student, A11 A11 W1, right, A21 W2, right, इस तरह से बनेगा हमारे पास। और ये कहां तक जाएगा स्टूडेंट, AM1 WM, और स्टूडेंट ये लेस देन है, ये लेस देन है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन आ जाएगा, और ग्रेटर देन क्या आएगा, C1। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ऐसे क्लियर है स्टूडेंट। नेक्स्ट कंडीशन जो होगी वो क्या होगी स्टूडेंट, वापस ये आ जाएगी, ये नेक्स्ट कंडीशन होगी हमारी। अभी मैं आपको क्वेश्चन करके बताऊंगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए आप। A12 W1 plus A22 W2 हो जाएगा, है ना, A12 A22 ऐसे चलेगा, राइट, है ना। अप टू कहां तक जाएगा स्टूडेंट, ये कहां तक जाएगा हमारे पास, AM2 WM is greater than equal to क्या हो जाएगा सुनिए, C2 हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सर अगर यहां लेस देन है तो वहां ग्रेटर देन लगाएंगे, अगर यहां ग्रेटर देन है तो वहां क्या हो जाएगा, वहां लेस देन हो जाएगा, राइट। अगर यहाँ पे मैक्सिमम है तो ये मिनिमम होगा, अगर यहाँ मिनिमम है तो वहां क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, राइट। इसी तरह से लास्ट वाली कंडीशन भी आप ऐसे डैश डैश करके सभी कंडीशन को आप लिख सकते हैं। तो लास्ट वाली कंडीशन जो होगी वो क्या होगी student, A1M 1N W1 plus A क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे 2N W2, कहां तक जाएगा सुनिए, AMN WM, है ना, is greater than equal to क्या आ जाएगा यहाँ पे, CN हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से CN होगा, सॉरी, है ना, CN हो जाएगा, राइट, है ना। And all W1 comma W2 comma WM is greater than equal to 0। तो स्टूडेंट ये इसकी क्या हो जाएगी, duality हो जाएगी, राइट, ये इसकी ड्यूल होगी। अब और थोड़ा सा और ज्ञान देता हूं ताकि आपको चीजें समझ में आए। स्टूडेंट मैं आपके एग्जांपल के तौर पे मैंने जो किया उसको समझा देता हूं यहाँ पे। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपके पास कोई प्रीमियल प्रॉब्लम है, तो हमने किया क्या स्टूडेंट, हमने किया क्या, ये हमारे पास प्रीमियल प्रॉब्लम थी मैक्सिमम की, तो इसको हमने क्या करा स्टूडेंट, मिनिमम में कन्वर्ट किया, राइट। ये CX था तो इसमें हमने क्या करा, इसका जो ट्रांसपोज है उसको यहाँ लिखा और नया W introduce कर दिया, राइट। और स्टूडेंट यहाँ जो था इसका हमने ट्रांसपोज लिया into W is greater than equal to, ये जो C आएगा यहाँ जाएगा स्टूडेंट, ये लेस देन है तो यहाँ क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन हो जाएगा। अब मैं आपको थोड़ा सा और ज्ञान देता हूं। अब आपके मन में सवाल उठेगा, यार सर ठीक है समझ में आ रहा है कि कैसे होगा, आप तो एक दो एक बार एग्जांपल दे दो एंड then आप बताओ कि ये कैसे ट्रू है, मतलब वाकई में duality का जो ऑप्टिमल सॉल्यूशन होता है वो LPP के ऑप्टिमल सॉल्यूशन के बराबर होता है। तो इसमें मैं आपके सामने पहले बता दूं कि जो मैं LPP पढ़ा चुका हूं आईटेप पे जाके देख लीजिए, ये आपको उसके बाद बहुत अच्छा समझ में आने वाला है। तो मैं आपके सामने बताना चाहता हूं कि कैसे ये ट्रू है। तो एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं स्टूडेंट, मैंने आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया, ये एग्जाम्पल लेते हैं, राइट। ये एग्जाम्पल को समझने की कोशिश करते हैं। क्या बोल रहा है, सॉल्व the LPP this, है ना, ये मैं LPP दे रखे। स्टूडेंट मैं इसको क्या करूंगा, पहले मैं इसको ग्राफिकली सॉल्व करके बताता हूं with the help of LPP, right. फिर मैं इसकी ड्यूल कन्वर्ट करूंगा एंड then आपको बताऊंगा कि इसकी ड्यूल से भी इसका आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। चलो एक काम करो, पहले इसकी ड्यूल कन्वर्ट कर लेते हैं, क्योंकि ड्यूल आपको भी मैंने सिखाया तो आपको समझ में आएगा, राइट। स्टूडेंट इसकी जो ड्यूल आएगी वो क्या आएगी, ध्यान दीजिए, मैं इसकी ड्यूल लिख रहा हूं, राइट। तो ड्यूल क्या आएगी स्टूडेंट, मैक्सिमम है तो क्या हो जाएगा भैया, मिनिमम हो जाएगा, मिनिमम यहाँ क्या आ जाएगा, ZD आ जाएगा। क्या आ जाएगा स्टूडेंट, ZD आएगा, राइट, है ना। अब क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पे देखो ये आएगा तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन बन जाता है, राइट, है ना। तो क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे 8W1 plus 5W2, right, है ना। फिर ये क्या बनेगा, ये वापस बनेगा, इसमें ये 1 ले लीजिए, 1 डॉट ले लीजिए, राइट। तो नेक्स्ट कंडीशन क्या बनेगी, 2W1 plus W2, right. क्या आएगा स्टूडेंट, 2W1 plus W2, है ना, ये एक ही आ रहा है तो W2 हो जाएगा। और इसमें यहाँ लेस देन है तो यहाँ क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन, और ये आएगा 3, राइट, क्लियर है। फिर नेक्स्ट कंडीशन क्या बनेगी, ये वाली बनेगी, राइट, दिख रहा है ये क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे 3W1 plus 2W2, right, is greater than equal to क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे, is greater than equal to 5, right, है ना, and all W1, W2 is greater than equal to 0। तो ये हमारी ड्यूअल हो जाएगी। अब आपका मैं कहने का मतलब ये हुआ कि अगर मैं इसको ग्राफिकली सॉल्व करूं और ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालूं, फिर इसको ग्राफिकली सॉल्व करूं और इसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालूं, दोनों क्या आने चाहिए, सेम आने चाहिए, राइट। तो इस कैसे करेंगे, मैं और नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट जो आने वाला वीडियो है उसके अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि इसको बाय सिंप्लेक्स मेथड करेंगे, फिर उसको बाय सिंप्लेक्स मेथड करेंगे, दोनों का आंसर क्या आना चाहिए, सेम आना चाहिए। प्लस इनके टेबल में भी रिलेशन होता है, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताने वाला हूं। जब भी इस पे बेस्ड भी गेट में और CSIR net पे क्वेश्चंस बन जाते हैं, प्लस अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी इस पे बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं, राइट। तो मैं आपको बताने वाला हूं। पहले हम बात करते हैं इसके ऊपर, क्लियर है। तो एक बार ये समझ लेते हैं, फिर अपन बात करते हैं आगे, क्लियर। तो स्टूडेंट अगर आपको इसको ग्राफिकली सॉल्व करना तो कैसे करेंगे, तो अपन क्या करते हैं, थोड़ा सा ऊपर लेते हैं और इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं, राइट। चलो एक बार इसका ग्राफ बनाते हैं ना, ठीक है, इसका ग्राफ बनाते हैं, क्लियर। तो स्टूडेंट ग्राफ क्या बनेगा, ध्यान दीजिए, इसका ग्राफ इजीली आप बना सकते हैं। ये x x x1 है और ये x2 है, क्लियर। ग्राफ कैसे बनाते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए आप, है ना, इसको एक टेबल बना देते हैं, है ना, फटाफट समझ में आ जाएगा आपको। ये आएगा हमारे पास x1 x2, right. Student इसको 0 रखो यहाँ पे, इसको 0 रखो, राइट। तो स्टूडेंट x2 को 0 रखेंगे तो x1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 4, और इसको 0 रखेंगे, x1 को 0 रखेंगे और इसकी वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा, 8/3, क्लियर है। स्टूडेंट इसकी टेबल बना लेते हैं अपन, राइट, है ना। स्टूडेंट ये क्या आएगा हमारे पास, x1 x2 है, क्लियर है। ये भी टेबल बना लेते हैं 0 0, राइट। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, x2 0 रखेंगे तो x1 की वैल्यू 5 आ जाएगी और इसको 0 रखेंगे तो आएगा 5/2, क्लियर है, बना लेते हैं, है ना। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या आ रहा है स्टूडेंट, 0, 4, राइट। तो मान लीजिए ये 0, 4 आ रहा है, तो 4, 0 आ रहा है, और ये हमारे पास क्या आ रहा है स्टूडेंट, 0, 8/3, राइट। तो 0, 8/3 में यह ले लेता हूँ, क्लियर। स्टूडेंट यहाँ पे इसका लाइन खींच लेते हैं, तो ये हमारे पास फर्स्ट लाइन आ जाएगी, this is line number 1, right. And चूंकि यहाँ पे लेस देन बोला है तो लेस देन बोला तो इसका जो फिजिबल रीजन होगा वो इस साइड में होगा। स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूँ, ग्राफिकल बता चुका हूँ, आई पे जाके देख लेना, फिर समझोगे तो बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, राइट। स्टूडेंट आएगा 5, 0, तो 5, 0 यहाँ आ जाएगा, राइट। एंड ये कितना आएगा स्टूडेंट यहाँ पे 5/2, तो 5/2 थोड़ा सा नीचे आएगा 8/3 से, राइट, क्योंकि 5/2 की वैल्यू होती है 2.5 और 8/3 की वैल्यू जो होती है हमारे पास लाइक 2.7 आसपास होती है, राइट। तो 0, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे देखो 5/2 हो जाएगा, क्लियर है। तो ये लाइन ये आ जाएगी, है ना। तो स्टूडेंट इसका जो लाइन आएगा वो ये आएगा। तो इसका जो मेन फिजिबल रीजन आ जाएगा वो क्या आएगा स्टूडेंट, इसका जो फिजिबल रीजन आएगा वो क्या आएगा, ध्यान दीजिए, इसका जो फिजिबल रीजन आएगा वो ये आएगा, क्लियर है।
ये हमारा फिजिबल रीजन आ जाएगा, क्लियर है ना, ये हमारा फिजिबल रीजन आ जाएगा, है ना स्टूडेंट, ये हमारा फिजिबल रीजन है, राइट। अब हमारे पास जो पॉइंट आएंगे वो कौन से आएंगे, एक तो हमारे पास ये पॉइंट आएगा, एक हमारे पास ये पॉइंट आएगा, एक हमारे पास ये पॉइंट आएगा, राइट। मान लीजिए ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास सी है, क्लियर। थोड़ा सा अपन सॉल्व कर लेते हैं एंड then solve करते हैं, राइट। मैं थोड़ा सा इसको ऊपर लेता हूँ एंड स्टूडेंट यहाँ पे ए और बी पॉइंट को सॉल्व करते हैं, राइट। तो ए पॉइंट तो हमें पता ही है स्टूडेंट, ए पॉइंट हमारे पास कितना आ रहा है, 4, 0 आ रहा है, राइट। बी पॉइंट हमें नहीं पता है, राइट, और सी पॉइंट हमें पता है 0, 5/2, राइट। स्टूडेंट इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं और यहाँ पे हमारे पास बी पॉइंट भी निकाल लेते हैं। स्टूडेंट 2 से मल्टीप्लाई करेंगे इसको, तो 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो आप, मैं इसको कर लेता हूँ, तो 2x1 plus 3x2 is less than equal to 8 और 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या आएगा 2x1 plus 4x2 less than equal to यहाँ पे कितना रहा 10, बराबर ले लो ज़्यादा अच्छा, जब भी हम सॉल्व करेंगे तो बराबर ले लो ज़्यादा अच्छा रहेगा ना, क्योंकि इक्वेशन बना के सॉल्व कर रहे हैं। स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेंगे, इसको माइनस कर दो, राइट, ये से कैंसिल हो जाएगा। स्टूडेंट यहाँ पे माइनस का x2 is equal to minus का 2 आएगा, तो x2 की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है स्टूडेंट, यहाँ पे 2 आ रही है, राइट, 2 आ रही है, राइट। x2 हमारे पास 2 आ रहा है, है ना, स्टूडेंट x2 हमारे पास क्या आ रहा है, 2 आ रहा है, क्लियर है। तो ये x2 हमारे पास क्या आ रहा है, चलो मैं इसको यहाँ लिख लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो x2 हमारे पास क्या आ रहा है स्टूडेंट, x2 हमारे पास क्या आ रहा है, 2 आ रहा है, राइट। ये x2 की वैल्यू 2 उठा के यहाँ रख दीजिए, कहीं भी रख दीजिए, मैं यहाँ रख लेता हूँ 4, तो x1 हमारे पास 1 आ रहा है, तो स्टूडेंट 1, 2 आ जाएगा, राइट। अब इस पे हम z की वैल्यू निकालेंगे, तो z at a रखेंगे, है ना। तो स्टूडेंट z at a रखेंगे तो जहां पर भी z है, अब देखो पॉइंट तो आ गया हमारे पास, राइट। अब जहां पर भी z है वहां a रख देते हैं, राइट, मतलब ये रखेंगे तो स्टूडेंट 4, 0 रखेंगे, राइट। जहां पर भी x है वहां पे हम 4 रखेंगे, यानी ये रखेंगे और ये 0 रखेंगे, तो स्टूडेंट 12 आ रहा है, right. Now z at b रखेंगे, स्टूडेंट b रखेंगे तो कितना आएगा, जहां पर भी x1 वहां 1 रखेंगे तो 3 एंड ये रखेंगे 10, 10 और 3 कितना आ रहा है स्टूडेंट 13 आ रहा है, right. Then z at c रखेंगे तो स्टूडेंट ये तो 0 हो रहा है और ये हमारे पास 5/2 आ रहा है, तो 25/2, तो 25/2 मतलब 12.5 आ रहा है, राइट। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टूडेंट आपको यहाँ पे निकालना मैक्सिमम, तो मैक्सिमम आंसर कौन सा आएगा स्टूडेंट हमारे पास ये आएगा, राइट। स्टूडेंट ये हमारे पास मैक्सिमम देगा, so this is the answer. तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ये आएगा ना। सो अल्टीमेटली हमारा जो मैक्सिमम आएगा वो किस पे आएगा, मैक्सिमम हमारे पास इस पे आएगा, राइट। तो यहाँ लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे, z is maximum at x1 is equal to 1 and x2 is equal to 2 and maximum z is equal to हमारे पास कितना आ रहा है स्टूडेंट 13 आ रहा है, राइट। अगर मैं इसी को ड्यूल से सॉल्व करूं तो वहां पे भी आंसर क्या आना चाहिए, 13 आना चाहिए, राइट। करके देख लेते हैं, ऑप्टिमल सॉल्यूशन सेम आएगा ना, पॉइंट सेम नहीं आएंगे, वो तो अलग अलग आएंगे, राइट। तो कैसे करेंगे ध्यान दीजिए आप, है ना। अब इसी को मैं ड्यूल से सॉल्व करता हूँ, राइट। ये हमारे पास ड्यूल प्रॉब्लम हो गई, राइट। इसको हम थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, है ना, तो कैलकुलेशन ईजी पड़ जाएगा, राइट। हाँ जी, इधर देखते हैं, राइट। सुनिए देखते हैं, मैं इसका ग्राफ बनाता हूँ, क्लियर है। सबसे पहले तो इसका टेबल बना के देख लो यहाँ पे, है ना, ये टेबल बना लो ज़्यादा अच्छा पड़ेगा, है ना, राइट। ये हमारे पास W1 है, ये हमारे पास W2 है, राइट। ये 0 और ये 0 ले लो, एक और नेक्स्ट के लिए बना लेते हैं, राइट, इस तरह से। सुनिए ये हमारे पास W1 है, ये हमारे पास W2 है, ये 0 और ये 0 ले लेते हैं, राइट। W2 0 रखो आप, तो यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, 3/2, एंड ये 0 रखेंगे W1 तो ये हमारे पास 3 आ रहा है, राइट। इसमें सेकंड वाले इक्वेशन में W2 0 रखेंगे तो ये 5/3 आ रहा है, एंड यहाँ 0 रखेंगे हम W1 की जगह तो ये आएगा हमारे पास 5/2। क्लियर है? इसमें ग्राफ बना लेते हैं अपन, राइट। तो ग्राफ बनाएंगे तो क्या आएगा, मैं ग्राफ यहाँ बना लेता हूँ ताकि हमारी कैलकुलेशन पढ़ने में इजी नहीं आए, राइट। इसमें ये W1 आ जाएगा, ये W2 आ जाएगा, राइट। अब बात करते हैं W1। इसमें W1 कहाँ काट रहा है, 3/2 कोमा ना, मतलब 3/2, 0, राइट। एंड ये कहाँ काट रहा है स्टूडेंट, 0, 3, तो 0, 3 मान लीजिए यहाँ आ रहा है, राइट। एंड then इसको हम खींचेंगे तो ये हमारी फर्स्ट लाइन आ जाएगी, राइट। स्टूडेंट 5/3, 0, तो 5/3 की जो वैल्यू होती है वो 3/2 से ज़्यादा, मतलब ज़्यादा आती है ना, तो ये हमारे पास 5/3 आ जाएगा, राइट। 5/3, 0 यहाँ आ जाएगा, क्लियर है। और सुनिए ये 0, 5/2 तो ऑब्वियसली 2.5 आएगा, तो 0, 5/2 हमारे पास यहाँ आ जाएगा, राइट। तो ये हमारे पास रीजन आ जाएगा। अब इसमें यहाँ दोनों तरफ ग्रेटर देन ग्रेटर देन रहेगा, और जब भी ग्रेटर देन होता है तो इसका जो फिजिबल रीजन होता है वो आउटसाइड होता है, क्लियर है, ऐसा चलता है, राइट। तो हमारे पास एक पॉइंट ये आएगा, एक पॉइंट ये आएगा, एक पॉइंट ये आएगा। मान लीजिए ये पॉइंट हमारा ए है, ये हमारा बी है और ये हमारा सी, क्योंकि कॉर्नर पॉइंट लेंगे, राइट। तो ए पॉइंट जो आ रहा है हमारे पास वो कितना आ रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे 5/3, 0 आ रहा है, राइट। एंड बी पॉइंट हमारे पास पता नहीं क्या आ रहा है, एंड सी पॉइंट हमारे पास आ रहा है 0, 3, राइट। आपको मिनिमम सॉल्यूशन निकालना, राइट। क्या निकालना है यहाँ पे, मिनिमम निकालना, क्लियर है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एक बार इसकी वैल्यू बी पॉइंट निकाल लेते हैं, राइट। बी पॉइंट कैसे निकालेंगे, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। इसमें क्या करूंगा मैं, इसको एक बार इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, 2w, मैं फर्स्ट वाली इक्वेशन में 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, राइट, ताकि 2w2 हो जाए, राइट। तो ये आएगा 4w1 plus 2w2 is equal to, यहाँ पे कितना आएगा 6, एंड इसको करेंगे तो इसमें ये तो एज it is रहेगा, 2 3w1 plus 2w2 is equal to 5। जब भी सॉल्व करेंगे तो is equal to रख ले ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट। इससे से कैंसिल, इसमें ये आएगा w2 is equal to 1 आ रहा है, राइट। W1 हमारे पास कितना आ रहा है, 1 आ रहा है, राइट, राइट। W1 की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, 1 आ रही है, और ये W1 1 उठा के यहाँ रख दीजिए आप, है ना। तो सुनिए ये उधर गया तो हमारे पास 2 बचा, तो ये भी 1 आ रहा है। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास जो पॉइंट आ रहा है वो कितना आ रहा है, 1, 1 आ रहा है, क्लियर है। अब पॉइंट रख दीजिए यहाँ पे, है ना। तो ये कैलकुलेशन आ गई, पॉइंट निकाल लिया, 1, 1 आ गया, राइट। तो अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, क्लियर, ये आएगा, है ना। इसमें यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, मतलब पॉइंट रख के देख लेते हैं। तो Z8 A रखो, इसमें A रखेंगे 5/3, 0, तो ये आएगा 40/3, है ना, 40/3 आ रहा है, राइट, है ना, 40/3 आ रहा है, क्लियर है। इसमें Z at B रखेंगे, बी रखेंगे तो इसमें 1 और 1 रखेंगे तो 13 आ जाएगा। एंड Z at C रखेंगे तो जहां पर भी x1 वहाँ W1 वहाँ 0 और यहाँ 3 रखेंगे तो ये 15 आ रहा है, राइट। तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, 40, तो 13 से बड़ा आ रहा है ना, क्योंकि 13 इंटू 3 39 होता है ना, तो 40 आ रहा है, तो ऑब्वियसली 13 पॉइंट समथिंग आएगा, राइट। और ये 13 आ रहा है 15, तो आपको मिनिमम निकालना है। तो इसमें मिनिमम हमारे पास क्या आएगा, ये आएगा। तो आप देख रहे हो यहाँ पे z is minimum, क्योंकि आपको मिनिमम निकालना है, z is minimum At x W1 is equal to 1 and W2 is equal to 1 and minimum W जो आएगा हमारे पास है ना वो कितना आएगा स्टूडेंट, 13 आएगा, राइट। तो आप देख रहे हैं स्टूडेंट यहाँ पे भी हमारा जो ऑप्टिमल सॉल्यूशन था वो कितना था स्टूडेंट, यहाँ पे हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन जो प्रीमियल था उसमें हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन कितना था, 13 था, और ड्यूल में भी हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन कितना रहा, 13 आ रहा। मतलब दोनों से जो हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन आएगा वो क्या आएगा, सेम आएगा ना, इसलिए हम यहाँ ड्यूल प्रॉब्लम को क्या करते हैं, यूज करते हैं। सो मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा। अब कन्वर्जन मेन इंपॉर्टेंट होता है, कन्वर्ट कैसे करते हैं, कन्वर्ट करना समझ में आ गया तो आपको ये भी समझ में। और इसी क्वेश्चन को मैं आपको सिंप्लेक्स मेथड में बताने वाला हूँ नेक्स्ट जो अपकमिंग मेरा वीडियो है उसके अंदर, ताकि आपको समझ में आए कि कैसे हम सिंप्लेक्स मेथड से हम लोग यहाँ पे ड्यूल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और what is the relation between dual and primal simplex table, right, वो भी मैं आपको बताऊंगा। क्लियर। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे आगे बढ़ते हैं हम। अब ये क्वेश्चन लेते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे हमारे पास दे रखा है write the dual of following LPP। हमें इसकी क्या निकालनी है, ड्यूल निकालनी है। तो मैंने आपको सिखा दिया तो मैं सीधा फटाफट पढ़ाऊंगा यहाँ पे, है ना, कि ड्यूल कैसे कन्वर्ट करेंगे। जैसे ये क्वेश्चन दे रखा है आपको, राइट। अब देखो यहाँ पे मैक्सिमम है और यहाँ लेस देन लेस देन दे रखा है, तो स्टूडेंट सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा इसकी, ये हमारी प्रीमियल प्रॉब्लम, राइट। तो इसकी जो ड्यूल होगी वो क्या होगी स्टूडेंट, मिनिमम ZD हो जाएगी, क्लियर है। और यहाँ पे क्या आएगा स्टूडेंट, ये हमारे पास बन जाएगा, राइट। तो ये आएगा 7W1 plus 9W2 आ जाएगा, और स्टूडेंट यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो ये 1 है, है ना, तो क्या आएगा यहाँ पे W1 plus 3W2, और स्टूडेंट यहाँ पे ग्रेटर देन है तो यहाँ क्या आ जाएगा, लेस देन, यहाँ क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन 3 आ जाएगा, राइट। यहाँ आएगा 4W1 plus W2 is greater than equal to 1 आ जाएगा and W1, W2 is greater than equal to 0 आ जाएगा, राइट। तो इस तरीके से इसको कन्वर्ट करते हैं। जैसे मैं आपके सामने इसकी बात करूं तो ये हमारे पास क्या दे रखा है स्टूडेंट, प्रीमियम दे रखा है, उसको ड्यूल कन्वर्ट करना है तो मिनिमम है और ग्रेटर देन दे रखा है। नॉर्मली जो प्रीमियम प्रॉब्लम होती है वो हमेशा ध्यान रखिए मैक्सिमम है तो लेस देन साइन होने चाहिए सबके सब, और मिनिमम है तो ग्रेटर देन साइन होने चाहिए, ऐसा आप कोशिश करिए, राइट, है ना। जब भी लेस देन ग्रेटर देन का कॉम्बिनेशन आएगा तब आपको ये ध्यान रखना है, क्लियर है। वो मैं आपको आगे क्वेश्चन बताने वाला हूँ, राइट। सो मिनिमम है तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पे मैक्सिमम जेड हो जाएगा, राइट, और ये ड्यूल हो जाएगी इसकी, है ना, और ये आ जाएगा हमारे पास 7W1 plus 9W2, clear है, एंड ये आ जाएगा 709, ठीक है। अब ये आएगा यहाँ पे क्या आएगा स्टूडेंट, 2W1 sorry 3W1, क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे 3W1 plus 2W2, और इसमें लेस देन यहाँ क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन यहाँ लेस देन आ जाएगा और ये 1 ही आ जाएगा, राइट, 1 ही आ जाएगा, राइट। एंड क्या आएगा स्टूडेंट, ये 1 ले लीजिए, तो W1 plus 5W2, right, इसमें यहाँ पे क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन है तो लेस देन इक्वल टू 4 आ जाएगा, and W1, W2 is greater than equal to 0। तो इस तरह से इसको हम क्या करते हैं, ड्यूल में कन्वर्ट करते हैं, क्लियर है। एक और एग्जांपल देखिए ताकि आपको और चीजें समझ में आए। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, ये वाला क्वेश्चन देखिए, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, लेस देन भी दे रखा है, ग्रेटर देन भी दे रखा है और लेस देन भी दे रखा है, राइट। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहाँ पे लेस देन ग्रेटर देन के कॉम्बिनेशन आ रहे हैं तो आपको ध्यान रखना मैक्सिमम है तो सभी लेस देन होने चाहिए, सभी लेस देन होने चाहिए, है ना। याद रखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो क्या करेंगे, मैक्सिमम है तो सभी लेस देन होने चाहिए और मिनिमम है तो सभी ग्रेटर देन होने चाहिए। ध्यान रखिए, ये कंसेप्ट आपको मतलब नॉर्मली ऐसा होगा, हर 100% ये ट्रू नहीं है, पर 99.98 केसेस परसेंट केसेस में आपको ये करना है, क्लियर है। तो देखिए आप क्या करेंगे, है ना, क्वेश्चन समझाता हूँ स्टूडेंट में। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा इज्जत से लिखेंगे, राइट। तो इज्जत से कैसे लिखेंगे ध्यान दीजिए, क्योंकि सबके सब सेम साइन होने चाहिए। जब भी आपको ड्यूल में कन्वर्ट करना है तो सबके सब साइन सेम होने चाहिए, राइट। तो पहले इसमें इस इक्वेशन को लिख देता हूँ, 3x1 minus x2 plus x3, सुनिए यहाँ पे लेस देन, देखो ये आएगा 4x1 minus x2, अगर x3 नहीं है तो 0x3 लिख दो ताकि सिमेट्रिक हो जाए, राइट। इसमें यहाँ पे क्या आ रहा है ये, अब देखो ये ग्रेटर देन आ रहा है ना, अब ये ग्रेटर देन आ रहा है तो इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दे। जब भी आपको इनइक्वलिटी में साइन चेंज करना होता है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर देते, राइट। तो आपको इसको ग्रेटर देन, इसको लेस देन करना तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो 8x1 हो जाएगा माइनस का x2 minus का 3x3 is less than equal to minus का 12 हो जाएगा। Then ये आएगा हमारे पास 5x1 minus 6x2, अब 0 0x3 आ जाएगा यहाँ पे, right, is less than equal to 13 and all x1 comma x2 comma x3 is greater than equal to 0। ये कंडीशन तो हमेशा होती ही होती, राइट। अब देखो सब एक जैसा हो गया, अब इसको कन्वर्ट कर दो, राइट। आपके पास ये आ गया है ना, अब ये आ गया, इसको कन्वर्ट कर दो, क्लियर है, ये सब्जेक्ट टू कंडीशन है, राइट। अब मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ, है ना, ये हमारे पास प्रीमियल, अब इसकी ड्यूल बना रहा है ना, तो क्या गया इसमें मिनिमम, मैं इसको थोड़ा कलर चेंज करता हूँ ताकि थोड़ा समझ में आए आपको, राइट। तो इसमें यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम है तो मिनिमम ZD हो जाएगा, है ना। अब ये हमारे पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनेगा, दिख रहा है ये क्या आएगा इसमें 8w1 minus 12w2 plus 13w3 हो जाएगा, राइट। Then ये आएगा हमारे पास 4w1 minus 8w2 plus 5w3, दिख रहा है ना ये ना, ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, राइट। और फिर इसके बाद यहाँ ये लेस देन है तो ये क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू 3 आ जाएगा, राइट। फिर ये लेंगे हम, क्या आएगा इसमें माइनस का w1, दिख रहा है ये है ना, माइनस का w2 minus का 6w3, right, is greater than equal to कितना आएगा ये -1। अब इसको माइनस मल्टीप्लाई करके इसको लेस देन में कर सकते हैं बाद में, पर अभी जरूरत नहीं है ना। फिर ये क्या आएगा स्टूडेंट, 0w1 minus का 3w2 plus का 0w3, है ना, 0w1 0 है ना। फिर यहाँ पे क्या आएगा सुनिए, ग्रेटर देन इक्वल टू क्या आएगा हमारे पास 1 आ जाएगा, right. And w1 comma w2 comma w3 is greater than equal to 0। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको ड्यूल में हम कन्वर्ट करते हैं, क्लियर है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं सुनिए, यहाँ पे आपको एक दो क्वेश्चन समझा। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जब भी हमारे पास कॉम्बिनेशन में लेस देन और इक्वल साइन आ जाए, राइट, इक्वल साइन आ जाए तो हम क्या करेंगे ना। देखो यहाँ पे लेस देन भी आ रहा है और क्या आ रहा है, इक्वल साइन भी आ रहा है, राइट। तो उस वाले केस में हम क्या करते हैं, देखो लेस देन भी आ रहा है और यहाँ इक्वल आ रहा है ना। अल्टीमेटली ऐसे केसेस में आपको क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, तो इसमें मैं इसकी ट्रिक भी समझाऊंगा, है ना, मैं आपको ट्रिक समझाता हूँ, इसकी ट्रिक समझ लीजिए, पर ट्रिक का मतलब क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखो ये प्रीमल दे रखी है, राइट। अगर आपको इसकी ड्यूल लिखनी है तो ड्यूल लिखने का तरीका क्या होता है, मैं आपको ट्रिक समझा रहा हूँ, ट्रिक समझने की जरूरत है, ट्रिक से 2 मिनट में क्वेश्चन हो जाएगा, पर अल्टीमेटली एग्जाम में हम ट्रिक नहीं, हमें कंसेप्ट लगाने पड़ेंगे। तो आपको जब भी मैक्सिमम दे रखा तो हम जानते हैं मिनिमम ZD होगा ये, क्लियर है। तो इसमें ये हो जाएगा, देखो ये लेस देन है, है ना, तो इसको भी हम लेस देन की तरह ट्रीट करेंगे, है ना। तो ये हो जाएगा हमारे पास 6w1 plus 4w2, right. फिर ये आएगा हमारे पास 3w1 plus 3w2, और इसमें ये लेस देन है, है ना, तो ये हमारे पास क्या आएगा, ग्रेटर देन आ जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू 1 आ जाएगा, याद है ना, 3w1 ये 1 आ जाएगा ना, इसका कोएफिशिएंट 1, क्लियर। नेक्स्ट ये कितना आएगा सुनिए हमारे पास, यहाँ पे ध्यान दीजिए, 2w1 plus W2, है ना, 2W1 plus W2 is greater than equal to 3 आ जाएगा। अब ध्यान देने की जरूरत है इसमें यहाँ पे जो W1 होगा वो तो ग्रेटर देन 0 होगा, पर जो सेकंड वाली इक्वेशन है उसमें इक्वल साइन आ रहा है, इसलिए यहाँ पे W2 जो होगा वो क्या होगा, अनरिस्ट्रिक्टेड होगा, अनरिस्ट्रिक्टेड होगा। ये ध्यान देने की जरूरत है। अगर बाई चांस W first वाली इक्वेशन में इक्वल होता और सेकंड में लेस देन होता तो हम बोलते हैं W1 is unrestricted and W2 is greater than 0। समझ में आ रहा है कि नहीं यार? अरे मेरे भाई, पहली इक्वेशन में लेस देन है तो W1 is greater than 0 और सेकंड में बराबर, इसलिए W2 is unrestricted. समझ में आ रहा है कि नहीं? अब ये आता कैसे है आपको समझाता हूं कि क्यों अनरिस्ट्रिक्टेड लिख रहे हैं, राइट। सो ये अभी यहाँ पूरा मेथड समझने की कोशिश करें, राइट। तो देखिए आप कैसे करेंगे स्टूडेंट, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको क्या करना होता है, मैक्सिमम। देखो इसका प्रोसेस है, लंबा प्रोसेस समझा रहा हूँ, एग्जाम में आपको जैसे करना पड़ेगा वो इसी तरीके से करना पड़ेगा। देखो अब आप क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे आएगा ये 3x1 plus 2x2 is less than equal to 6। Student ये लेस देन है मतलब बराबर है, तो आपको एक बार लेस देन लिखना पड़ेगा, एक बार जब भी मैथमेटिक्स में कोई इक्वेशन बराबर है तो उसको अगर आपको इनइक्वलिटी फॉर्म में लिखना है तो एक बार लेस देन इक्वल टू लिखना है, एक बार ग्रेटर देन इक्वल टू लिखना है, राइट। तो क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पे ये लिखेंगे 3x1 plus x2, मैं यहाँ पे इसको लेस देन इक्वल टू 4 लिख देता हूँ and 3x1 plus x2 is greater than equal to 4 लिख देता हूँ, राइट, है ना, and all x1, x2 is greater than equal to 0। एक बार मैंने लेस देन लिख दिया, अब एक बार बराबर लिख दिया। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, ध्यान दीजिए, अब चूंकि मैक्सिमम है तो दोनों लेस देन होना चाहिए, मतलब सभी लेस देन होना चाहिए, राइट। तो वापस क्या करेंगे स्टूडेंट, है ना, maximum ZP is equal to ये आएगा 3x1 plus 3x2, right, then 3x1 plus 2x2 is less than equal to 6, तो ठीक है, and 3x1 plus x2 is less than equal to 4, ठीक है, पर स्टूडेंट ये भी लेस देन चाहिए तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो माइनस का 3x1 minus का x2 is less than equal to -4 and x1, x2 is greater than equal to 0। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, मैंने जो ये तो दोनों लेस देन लेस देन था, पर स्टूडेंट ये ग्रेटर देन था, इसको माइनस से मल्टीप्लाई करके लेस देन कर दिया। अब देखिए यहाँ पे हुआ क्या, अब इसको हम ड्यूल में कन्वर्ट करते हैं, राइट। तो मैं ये वाली कहानी तो मैं ऐसे छुपा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं व्हाइट कलर में इसका सॉल्यूशन लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आए, राइट, है ना। चलो एक काम करते हैं, इसको व्हाइट कलर में लिखने की जरूरत नहीं, इसको ऊपर ही खिसका देते हैं, राइट। हाँ जी, इसको ऊपर ही खिसका देते हैं, क्लियर है। इधर देखिए आप, अब स्टूडेंट इसका सॉल्यूशन कैसे लिखेंगे, ठीक है, थोड़ा सॉल्यूशन देखिएगा तो ये, हाँ ठीक। अब इसका सॉल्यूशन कैसे लिखेंगे, राइट, तो मैं इसका सॉल्यूशन इस तरफ लिख देता हूँ, क्लियर। मैं इसका सॉल्यूशन यहाँ लिख रहा हूँ, क्लियर है। तो स्टूडेंट क्या हो रहा है, ZB है, अब इसका ड्यूल लिख रहे हैं, राइट। तो क्या आएगा स्टूडेंट, मैक्सिमम तो मिनिमम ZD हो जाएगा, क्लियर है, is equal to ये आएगा हमारे पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या आएगा 6y1, है ना, 6w1 ले लो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना, w1 ले लो ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट। तो w1 ले लेता हूँ, 6w1। अब क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पे ये दोनों एक्चुअली ये दोनों इक्वेशन तो एक ही थी, हमने अपने कन्वर्ट करने के लिए दो लिखा, राइट। तो हमें इसको ऐसे लिखना पड़ेगा 6w1, मैं लिखूंगा यहाँ पे 4w1 dash w2 dash sorry minus 4w2 double dash, है ना। इसको हम डबल W2 dash लेंगे, इसको W2 double dash लेंगे, राइट। एंड यहाँ पे जो हमारे पास इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी student, 3w1 plus 3w2 dash minus 3w2 double dash s, यहाँ पे चूंकि लेस देन है तो यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू 1 आ जाएगा, राइट। देखो लंबा मेथड है तो थोड़ा सा समझने की जरूरत है। Then ये आएगा 2w1 plus देखो ये w1 आएगा, w2 dash और w2 double dash आएगा, राइट। तो w2 dash minus w2 double dash is greater than equal to यहाँ पे कितना आएगा स्टूडेंट, 3 आएगा। अब हम क्या करते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे ध्यान दीजिए, minimum of ZD is equal to यहाँ पे क्या होगा, 6w1 plus 4 common निकाल देता हूँ, w2 dash minus w2 double dash आ जाएगा। Then 3w1 plus यहाँ पे 3 कॉमन निकाल देता हूँ, w2 dash w2 double dash is greater than equal to 1। Then यहाँ पे 2w1 आ जाएगा, यहाँ से भी हम 1 कॉमन निकाल देते हैं तो w2 minus w2 double dash is greater than equal to 3। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, let w2 is equal to w2 minus w2 double dash, मतलब हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम क्या करते हैं कि ये जो वैल्यू है, मतलब ये जो वैल्यू है w2 minus w2 double dash, इसको हम w2 ले लेते हैं, है ना। इस पूरे को मैं w2 मान लेता हूँ, राइट। तो क्या आएगा स्टूडेंट यहाँ पे, minimum ZD is equal to ये आएगा 6w1 plus 4w2, right, and ये आएगा 3w1 plus 3w2, क्योंकि इसको हमने w2 मान लिया, is greater than equal to 1, right, है ना, क्लियर। एंड ये आएगा हमारे पास क्या आएगा स्टूडेंट, ये आएगा हमारे पास क्या आएगा, देखो यहाँ पे नेक्स्ट ये आएगा 3w1 plus यहाँ क्या होगा w2 हो गया, एंड ये आएगा 2w1 plus w2 is greater than equal to 3। पर स्टूडेंट आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि w1 and w2 greater than 0 होता है, पर यहाँ पे w1 तो ग्रेटर देन 0 होगा, पर यहाँ पे ध्यान दीजिए w2 and w2 double dash, देखो यहाँ पे जब भी हम कन्वर्ट करते हैं तो w1 is greater than 0, w2 dash is greater than equal to 0, w2 double dash is greater than 0, पर इन दोनों का जो ये दोनों ग्रेटर देन 0 है, पर इन दोनों का जो डिफरेंस है वो जरूरी है कि 0 से बड़ा है, ऐसा जरूरी नहीं है ना। दो पॉजिटिव वैल्यू मान लीजिए 1 और 2 है, तो 1 और 2 दोनों 0 से तो बड़ा है, पर इनका जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, -1 आ जाता है, राइट। तो वो लेस देन 0 भी हो सकता है, क्लियर है। इसलिए यहाँ पे जो W2 है वो W2 जो है वो W2 dash minus W2 double dash आ रहा है, तो W2 जो होगा उसको उस पर हम रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते कि वो 0 से ही बड़ा होगा, वो 0 से छोटा भी हो सकता है। इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, W2 is unrestricted. ये स्टूडेंट को समझ में नहीं आता कि अनरिस्ट्रिक्टेड क्यों लिखते हैं, right. So this is the reason. अरे मेरे भाई, जब भी हम कन्वर्ट करते तो W1 भी 0 से बड़ा होना चाहिए, W2 dash भी 0 से बड़ा होना चाहिए, W2 double dash भी 0 से बड़ा होना चाहिए। तो W2 dash 0 से बड़ा है, W2 double dash 0 से बड़ा है, पर दो 0 से बड़ी वैल्यू का डिफरेंस कभी भी 0 से बड़ा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। एग्जाम्पल लेते हैं 1 एंड 2। मान लीजिए W1 dash 1 है, W2 dash 2 है, तो 1 और 2 है तो दोनों का डिफरेंस क्या होगा, -1 हो जाएगा, और -1 तो 0 से छोटा हो जाएगा। So we can not कि can not say that W2 is greater than 0, may be possible वो लेस देन 0 भी हो सकता है। That's why W2 is unrestricted and W1 is greater than 0। और इसका ट्रिक मैंने समझा दिया, जब भी ऐसा आता है तो आपको क्या करना है, सेकंड वाले इक्वेशन में बराबर आ रहा तो सीधा इसको ऐसे कन्वर्ट कर दीजिए, ज्यादा माथा फोड़ी करने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर है, है ना? तो इस तरह से करते हैं, राइट। एक और एग्जांपल समझते हैं, फिर इस चैप्टर को हम मतलब इस लेसन को फिनिश करते हैं। एक एग्जांपल और लेता हूं फिर हम फिनिश करते हैं, राइट। ये हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, क्लियर है? सुनिए, हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, क्लियर है? हाँ जी, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए आप, अब यहाँ पे क्या हो रहा है स्टूडेंट, ZP दे रखा है और आपको क्या करना है, इसकी प्रीमेल में कन्वर्ट करना है। क्लियर है? तो इसकी प्रीमेल में कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिए, है ना, ठीक है। ये क्वेश्चन देखते हैं, क्लियर। अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, मिनिमम दे रखा है और ये सभी ग्रेटर देन दे रखा है, राइट। तो मिनिमम है तो सब ग्रेटर देन आना चाहिए, राइट। तो वैसे भी मैंने आपको बता दिया कि जब भी इसका ट्रिक समझा दी था, शॉर्ट ट्रिक समझा दी मैंने आपको। शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है स्टूडेंट यहाँ पे कि जब भी आपको इसका ड्यूअल कन्वर्ट करना है तो मैंने तरीका तो समझा दिया है ना। क्या होगा यहाँ पे, मिनिमम है तो क्या आ जाएगा स्टूडेंट, मैक्सिमम ZD आ जाएगा, क्लियर है, है ना, है ना। और देखिए यहाँ पे क्या आएगा स्टूडेंट, ZD आएगा। Then यहाँ कंडीशन क्या बनेगी, W1, sorry condition क्या आएगी यहाँ पे, ये बनेगा, है ना। क्या आएगा स्टूडेंट, 2W1 plus 8W2 minus 11W3, है ना, राइट। एंड then यहाँ पे क्या बनेगा स्टूडेंट, सब्जेक्ट टू कंडीशन क्या आएगा, W1 plus W2। देखो ध्यान दीजिए, जब भी आप डायरेक्ट शॉर्टकट लगाते हो तब सभी साइन सेम होने चाहिए। देखो लेस देन लेस देन और बराबर है तो चलेगा, पर एक लेस देन है, एक ग्रेटर देन है और एक बराबर है, तो फिर जो ग्रेटर देन वाला उसको भी लेस देन करना पड़ेगा, है ना। मतलब दोनों देखो मिनिमम है तो मिनिमम है, ध्यान दीजिए मिनिमम है तो सबके सब ग्रेटर देन होने चाहिए। तो देखो ये भी ग्रेटर देन है, ये भी ग्रेटर देन है और ये इक्वल है तो चलेगा, है ना। पर अगर ये ग्रेटर देन है और ये लेस देन है तो आपको इसको माइनस में मल्टीप्लाई करके इसको भी ग्रेटर देन करना पड़ेगा, राइट। सबको ग्रेटर देन करना पड़ेगा ना, इक्वल है तो चलेगा, पर अगर एक लेस देन और एक ग्रेटर देन है तो सबको ग्रेटर देन करना पड़ेगा ना, अगर मिनिमम और मैक्सिमम है तो सबको लेस देन करना पड़ेगा, ध्यान देने की जरूरत है, राइट। खैर इधर देखते हैं, है ना। तो W1 plus W2 है ना, माइनस का W3 आएगा ना, W1 plus W2 minus का W3 is क्या आएगा सुनिए, ग्रेटर देन तो लेस देन आ जाएगा, लेस देन इक्वल टू minus का 2 हो जाएगा, राइट। एंड माइनस का 2W1 है ना, प्लस का 2W2 plus का W3 है ना, minus 2W1 W2 and W3 is less than equal to -1। अब ध्यान दीजिए कौन सी वाली इक्वेशन में इक्वल साइन है, कौन सी वाली इक्वेशन में इक्वल साइन है स्टूडेंट, सेकंड वाली इक्वेशन में साइन है। तो यहां पे होएगा W1, W2 is greater than equal to 0, sorry गलत बोल दिया है ना। यहां पे क्या होगा स्टूडेंट, ध्यान दीजिए, W1 भी ग्रेटर देन इक्वल टू 0 होगा, W3 भी ग्रेटर देन इक्वल टू 0 होगा, but W2 is unrestricted. Clear है? तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। और इसको अगर आप करना चाहो तो लंबा मेथड से भी कर सकते हो, बराबर है लेस देन ग्रेटर देन लिख दो, है ना, और लेस देन वाले को माइनस से मल्टीप्लाई करके चारों ग्रेटर देन हो जाएगा। फिर इस वाले को तो W1 लेना, इसको लेना W2 dash and W2 double dash and ये W3 हो जाएगा ना, तो उससे कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। तो मुझे लगता नहीं इसको मेथड को बताने की जरूरत है, मैंने ट्रिक समझा दिया कि कैसे हम शॉर्ट से इसको इस तरह से करते हैं, राइट। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। सो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एंड आगे जो नेक्स्ट क्लास लेने वाला हूँ स्टूडेंट, मेरा जो अब सीरीज चलेगा वो operation research पे चलने वाला है। और operation research पे मैं क्या क्या टॉपिक लेने वाला हूँ मैं आपको बता देता हूँ। linear programming तो मैंने चल ही रहा है, अब मैं लेने वाला हूँ उसके बाद असाइनमेंट प्रॉब्लम है, असाइनमेंट प्रॉब्लम उसके बाद गेम थ्योरी है, then PERT CPM है, then job sequencing है, है ना। तो ये सब टॉपिक लेने वाला हूँ। प्लस गेम थ्योरी में बहुत सारे अलग अलग कंसेप्ट है, वो भी मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। क्यूइंग थ्योरी है, इन्वेंट्री है, तो ये सब टॉपिक्स मैं अभी यहाँ पे आने वाले टाइम में कवर कराने वाला हूँ। So thank you so much for watching me. और लीनियर अलजेब्रा में कुछ टॉपिक्स बाकी रह गए तो वो भी बीच बीच में मैं आपके ले लेता रहूंगा, है ना, ठीक है। सो धन्यवाद आप सभी का। और लास्ट में मेरी वीडियो से ये देख सकते हैं, सुनिए जनरल एप्टीट्यूड की प्लेलिस्ट है जो मेरे CSIR net के लिए बहुत ही हेल्पफुल और गेट एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल, आप जाके देख सकते हैं। और स्टूडेंट ये जो है ये मेरे operation research की जो वीडियोस हैं जो मैं अपलोड कर चुका हूँ वो ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये दोनों मेरे चैनल है स्टूडेंट, ये मेरा नया चैनल है जहाँ पर आप मेरे एप्टीट्यूड की वीडियोस देख सकते हैं, ये मेरा पुराना चैनल जिसपे आप हायर मैथ्स के वीडियो देख सकते हैं। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।